आज की मीटी टीप्स है फिर स्किन के लिए और फेस मास मन आउंगी में यहां मैंने लिया है ओट मील दलिया इसे मैंने थोड़ा मोटा मोटा पीस लिया है इसमें डालेंगे दही 1 टेबी स्पून भरके फाफ टीस्पून लेमन जूस और फाफ टीस्पून गलिस्ट्रीम तो इसमें यह जाएगा और यहां मेंने टीन फॉइल का एक मास बना के रखावाए तो सबसे पहले हम डालेंगे इसमें तलिया दही लेमन जूस हाफ टीस्पून गलिस्ट्रीम हाफ टीस्पून इन सब चीजों को मिक्स कर लेंगे कि देखें एक गाड़ाचा पैस बना लिया हम इसको सबसे पहले हम नीम गरम पानी से मूद दोएंगे ताथे पोर्फ खुल जाएंगे और मैं हाथ पेकर के बता रही हूं आपको फैस्ट्रीजिगा इसे लगाने और फिर लगाने के बाद तिन फॉइल इसके ओपर लगाएं और इसको प्रेस कर दें डबा दें दबाने के बाद इसे पांसे दस मिनट छोड़ दें और ये टिन फैल लगाने का मकसद अ सिर्फ यह है कि यह थोड़ा सा गरमाई की वजह से हमने बनाया है यह आपकी 600 के अंदर जाएं 5-10 मिनट छोड़ देंगे और फिर इसको हटाके 5-10 मिनट के बाद इसको हटाके और फिर अच्छा सा मालिश करेंगे इसका मसाज करेंगे फिर 2-3 मिनट अच्छ करेंगे फिर थंडे पानी से मुध दोलेंगे थंडे पानी से मूध दोलेंगे पिर एक आइस क्यूब लेके चेरे का मसाज करें से एक पूरी आइस क्यूब अपने चेरे पर लगाएं अभी बहुत असान है बनाना घंब ही बनाए और यह नहीं भी लगा सकते above यह यह श्रू करने यह लगाने का मकसन्सिफ यह हैं कि यह यह इसकी गर्माई के वजा से इसके आपकी स्किन के अंदर जाए उसकी कश़ा ड्शू नगी सिसमे में रिय्कन के छोटyal हंने काम करें या खारिश हो रही है तो उसको फेस पे यूज़ ना करें और अगर हाथ पे सही है तो फेस पे लगाएं बहुसे लोगों को लेमन से अलर्जी होती है तो सबसे पहले हाथ पे ट्राइब करें जो भी ब्यूटी टिप्स पे ट्राइब करें और यह देखें और एकनी भी रिमूव होगी तो यह किजेगा आपकी मर्जी है इस इन फाइल लगाएं यह ना लगाएं हाथ ते देखिए का अगर आपके जाज़े ही गरव साइस के लिए तो नहीं लगाएंगा तो यह बनाएगा मुझे बताएगा कैसा लगा अच्छा आपके मेरी वीडियो का मुझे मेरी वीडियो का मुझे मैसिज नहीं क्या करें मैं फैस्बुक में मैसिज नहीं चेक करती हूँ आप जो बताएगी मैसिज करना हो यूटूब पे मैसिज करें यूटूब पे मैसिज करें यूटूब पे मैसिज करें यूटूब पे यूट YouTube पे जितने भी मैसेजिया हैं मैं सबको answer दूँ तो यह बनाएगा मुझे बताएगा कैसे लगा अच्छा लगे थम्जब फिज्जे का मेरी वीडियो का अपनी फैब्लिस रेगा